तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे channel Gtech pro hindi में। तो ये है noise इवॉल्व थ्री जो लगभग आज से लेके छः महीने पहले जो है लॉन्च हुआ था एंड मैंने इसको खरीद के रिव्यू वगैरह भी किया था। बहुत ही अच्छा तगड़ा smartwatch था, लेकिन अभी के टाइम पे मार्च या फिर अप्रैल 2023 में क्या इसे लेना वर्थ इट है, बहुत सारे लोग लोगों के मन में इसका डाउट होगा इसके रिगार्डिंग। तो इसीलिए ये वीडियो मैं लेके आया हूँ। इस वीडियो पे हम लोग डिस्कशन करेंगे कि मार्च या फिर अप्रैल 2023 में जो है noise इवॉल्व थ्री कितना वर्थ इट है, या फिर अगर वर्थ इट नहीं है तो इसके अगेंस्ट जो है क्या हम जो है smartwatch बाई कर सकते हैं जो हमारे लिए वर्थ इट है, ठीक है। तो without wasting any more time directly इस वीडियो को जो है स्टार्ट कर देते हैं। बाय द वे एक चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर करवा दूं, ये कोई रिव्यू वीडियो नहीं है, ये जस्ट एक ओपिनियन वाला वीडियो है। On behalf of my six month of users मैं इसके ऊपर ओपिनियन दूंगा कि आज के प्राइस के हिसाब से एंड अभी के कंडीशन के हिसाब से ये चीज़ जो है वर्थ इट है या नहीं। बाकी अगर आप unboxing रिव्यू वीडियो वगैरह देखना चाहते हैं तो obviously unboxing setup and review video and long term review video का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन पे है, उधर जाके देख सकते हैं फॉर रेफरेंस। बाकी अभी के हिसाब से हम लोग पहले देख लेते हैं कि इसका प्राइस कितना चल रहा है। तो अभी मैं फ्लिपकार्ट पे देख रहा था, इसका प्राइस जो है थ्री ट्रिपल नाइन रुपीज़ चल रहा है, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें जज करने से पहले मैं आपको बता दूं मेरे सिक्स मंथ के यूज़र्स में मुझे क्या चीज़ें जो है इसके रिगार्डिंग अच्छी लगी है एंड क्या चीज़ें जो है बुरी लगी है। फर्स्ट चीज़ जो मुझे अच्छी लगी है इसके बारे में वो ये है कि इसका डिस्प्ले बहुत ज़्यादा मस्त, मस्त मुझे लगा है। एक्चुअली 1.43 इंच का एक बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि एमोलेड पैनल है इसमें, जिसका क्वालिटी बहुत ज़्यादा मस्त है, आउटडोर विजिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा मस्त है। लेकिन एक चीज़ें मुझे एक चीज़ मुझे इसमें जो है अच्छी नहीं लगी है, जो जो पैनल है उसका क्वालिटी तो अच्छा है, लेकिन उसमें कोई रिफ्रेश रेट अच्छा खासा नहीं दिया गया है, जैसे कि सिक्सटी हर्ट्ज का हो गया, वैसा जो है रिफ्रेश रेट इसमें नहीं देखने को मिल जाता। अगर सिक्सटी हर्ट्ज होता देन बहुत ही स्मूथ स्क्रोलिंग एक्सपीरियंस हो जाता, ठीक है। एंड एक चीज़ जो है आपको फेस होगी इसमें, इसका डायल साइज थोड़ा बड़ा है, इसलिए अगर आपका थिन रिस्ट है तो ऑब्वियसली ये आपके हाथ में बड़ा लगेगा, ठीक है। बाय द वे इसका ब्लूटूथ कॉलिंग भी मुझे बहुत ज़्यादा मस्त लगा है। मेरे यूजर्स पे ब्लूटूथ कॉलिंग में कोई ड्रॉप्स नहीं है एंड क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा मस्त है। एंड ब्लूटूथ कॉलिंग का ऑडियो क्वालिटी अगर आप देखना चाहते हैं तो ऑब्वियसली मेरे रिव्यू वीडियो पे जो है मैंने ब्लूटूथ कॉलिंग का जो है सैंपल वगैरह दिया था, उधर जाके आप देख सकते हैं। बाकी एक चीज़ बता दूं, इसके अगर आप स्पोर्ट्स मोड वगैरह यूज़ करते हैं तो एक दिक्कत मुझे उसमें भी देखने को मिली है। स्पोर्ट्स मोड में सिर्फ आपको, मान लीजिए आप, अगर आप आउटडोर वॉकिंग का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें सिर्फ टाइम दिखाता है, स्टेप्स काउंटिंग वगैरह नहीं दिखाता है। हालांकि अगर आपका मोबाइल के साथ जो है ऐप के साथ जो है ये डिवाइस अगर सिंक्ड होगा, ठीक है, या फिर साइन इन होगा, देन जो है आपको सारा स्टेप्स काउंटिंग वगैरह या फिर कितना कैलोरीज वगैरह बर्न हुआ है सारा डिटेल्स उधर ऐप पे दिखा देगा, ठीक है। बाकी वॉच पे ये चीज़ें जो है यूआई पे अवेलेबल नहीं है।
एक चीज़ मैं आपको बता दूं, मैं सारा सैंपल वगैरह, ब्लूटूथ कॉलिंग सैंपल वगैरह एंड सेंसर का सैंपल वगैरह इसलिए इस वीडियो पे ऐड नहीं कर रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी मैंने उसके ऊपर डिटेल्ड वीडियो बना चुका है, तो ऑब्वियसली उसको जाके देख लीजिए। ये वीडियो मैं ज़्यादा जो है बड़ा नहीं करना चाहता, इसलिए मैंने उनका सैंपल जो है ऐड नहीं किया है। बाकी एक चीज़ मैं इसके एओडी के रिगार्डिंग भी बताना चाहूँगा, अगर आप एओडी यूज़ करते हैं तो आउटडोर विजिबिलिटी इसमें बहुत ही ज़्यादा लो है। एंड दूसरा चीज़ ये है कि एओडी में बैटरी ड्रेनिंग का इशू थोड़ा होता है, ठीक है, तो उस हिसाब से आपको इसको देख के यूज़ करना पड़ेगा। एंड बाकी इसमें कलर एओडी वगैरह देखने को नहीं मिलता है, जो कि आज के डिवाइसेस में कलर एओडी भी इंट्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन अभी का जैसे कि इसका प्राइस जो है थ्री ट्रिपल नाइन रुपीज़ हो चुका है, लेकिन इसका बिल्ड क्वालिटी उसके रिगार्डिंग जो है उस प्राइस में जो है जस्टिफाइड नहीं है, क्योंकि इसमें आपको एक जो है फुल्ली प्लास्टिक का बिल्ड जो है देखने को मिल जाता है। आपको जो डिस्प्ले में अभी दिख रहा होगा कि जो एक क्रोमियम फिनिश है या फिर जो रिंग वाला फिनिश है वो एक्चुअली मेटलिक है, लेकिन जो साइड वाला जो पार्ट है, मतलब जो बॉडी का पार्ट है, वो जो है टोटली जो है प्लास्टिक है। एंड बैक भी प्लास्टिक का है एंड इसमें जो बकल दिया गया है वो भी प्लास्टिक का है। एंड स्ट्रैप्स का क्वालिटी एवरेज है, मुझे ठीक ठाक ही लगा, इतना ज़्यादा मोटा भी नहीं लगा है। बाकी स्ट्रैप्स जो है स्किन फ्रेंडली है, आपको इरिटेशन वगैरह नहीं होगा। लेकिन इसका जो यूआई के बारे में अगर मैं बात करूँ तो मुझे मेरा आ, मेरे सिक्स मंथ के यूजर्स पे इसका यूआई एक्सपीरियंस मुझे अच्छा गया है, कोई जिटरीनेस या फिर लैग मुझे इतना ज़्यादा फील नहीं है। हालांकि मैं smart watches test test out बहुत सारे smartwatch करता हूँ, तो मैं एक ही smartwatch को इतना देर तक यूज़ नहीं करता हूँ, इसलिए मे बी अगर कोई छोटा मोटा इशूज़ होगा तो मे बी मुझे पता नहीं हो सकता है। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन पर भी बता सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसके सेंसर्स के बारे में बात करूं तो क्विकली मैं बता देता हूं, इसमें जो है आपको S P O two, heart rate sensor, सारे सेंसर जो है दिए गए हैं, जो कि मैं रेकमेंड करूंगा कि आप जो है एक मेडिकल इक्विपमेंट का यूज़ करो अगर आप एक पेशेंट हो। बाकी इसका सेंसर इतना भी ज़्यादा जो है मैं कहूँगा नहीं कि हाई फाई सेंसर है या फिर रिलायबल बहुत ही ज़्यादा है। एंड मैंने इसका एक सेंसर टेस्ट भी किया था जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा। सेंसर के बारे में अगर सब कुछ आप जानना चाहते हैं तो उधर आप देख सकते हैं, ठीक है। बाकी एक चीज़ मैं बता दूं, मेरे सिक्स मंथ के यूज़र्स पे मुझे इसका बैटरी लाइफ इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा है, अट्रैक्टिव नहीं लगा है। मैं सोचता हूं कि थोड़ा इसका बैटरी लाइफ और भी ज़्यादा अच्छा हो सकता था, क्योंकि मेरे यूज़र्स पे मुझे सिर्फ जो है फोर डेज़ का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलता है और मेरा यूज़र्स बहुत ज़्यादा लो है, ठीक है, क्योंकि मैं सिर्फ जो है दिन में जो है शायद से एक घंटा पंद्रह मिनट ही वॉच को यूज़ करता हूँ और कंटिन्यूस यूज़र्स पे मुझे जो है चार से पाँच दिन तक ही बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, ठीक है। मेरा यूजर्स बहुत ज़्यादा लो है, जैसे कि मैं कभी कभी ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ करता हूँ रेयरली, एंड लेकिन मैं हर दिन जो है 45 मिनट जो है सुबह आउटडोर वॉकिंग वगैरह स्पोर्ट्स मोड यूज़ करता हूँ एंड शाम को जो है वही स्पोर्ट्स मोड जो है 30 मिनट यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो उसी में मैं भी बैटरी ड्रेनिंग हो रहा होगा, लेकिन मेरे मेरे को लगता है कि इस यूजर्स में इतना ज़्यादा बैटरी ड्रेन होना नहीं चाहिए था। बाकी अभी तक मुझे लगता है कि एक smartwatch को जज करने के लिए जितना चीज़ चाहिए, मैंने सारा चीज़ जो है इस वीडियो पे डिस्कशन कर लिया, जैसे कि डिस्प्ले हो गया एंड बिल्ड क्वालिटी वगैरह हो गया यूआई हो गया सेंसर्स वगैरह हो गया स्पोर्ट्स मोड हो गया, या फिर जो है बैटरी लाइफ हो गया, ठीक है। तो इस सब चीज़ों को ऑन बिहाफ ऑफ दिस अगर हम लोग जो है जज करें तो मेरा जो सिक्स मंथ का यूजेस है एंड अभी का जो प्राइस चल रहा है थ्री ट्रिपल नाइन रुपीज़ मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं noise इवो थ्री इस प्राइस रेंज पे वर्थ इट नहीं है अभी के हिसाब से। अभी अगर आप इस प्राइस रेंज पे एक अच्छा सा smartwatch बाय करना चाहते हैं, वो भी राउंड डायल में, ठीक है, तो मैं प्रेफर करूँगा कि आप जो है noise हेलो बाई कीजिए और noise इवोल थ्री मत बाई कीजिए। सेम ही smartwatch है, लेकिन noise हेलो में आपको जो बिल्ड क्वालिटी थोड़ा बेटर देखने को मिल जाता है, मतलब उसमें जो है आपको मेटलिक बिल्ड देखने को मिल जाता है एंड इसमें जो है प्लास्टिक का बिल्ड देखने को मिल जाता है, तो मैं उसको ही ज़्यादा प्रीफर करूँगा। बाकी एक चीज़ में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अभी जैसे कि थ्री ट्रिपल नाइन इसका प्राइस चल रहा है, अगर फ्यूचर में इसका प्राइस जो है टू ट्रिपल नाइन रुपीज़ हो जाता है देन आप इसे बाई कर सकते हैं, ये एक अच्छा डील बन सकता है, ठीक है। बाकी एक चीज़ बता दूं, इस वीडियो पे शायद से मेरा वॉइस थोड़ा आपको अनयूजुअल सुनाई दे रहा होगा, वो इसलिए क्योंकि मेरा तबीयत थोड़ा ज़्यादा ख़राब है, लेकिन फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूं क्योंकि मैंने बहुत दिनों से एक वीडियो जो है पोस्ट नहीं किया था और बहुत सारे मतलब मेरे को बहुत सारे जो है प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, इसलिए मैं वीडियो पोस्ट नहीं कर पा रहा हूँ। लेकिन आप लोग थोड़ा सपोर्ट कीजिए, थोड़ा बने रहिए चैनल के साथ। मैं मतलब आपको प्रॉमिस करता हूं कि एक दो महीने में या फिर तीन महीने में मैं जो है बहुत ही अच्छे से रिकवर करूंगा एंड इस चैनल को बहुत ही ज़्यादा आगे लेके जाऊंगा, ठीक है। और बहुत ही तगड़े तगड़े कंटेंट्स इस, इस चैनल पे जो है आने वाले हैं, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ऑब्वियसली जो है सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thanks for watching this video.